पानीपत में जिटी रोड पर पुल के नीचे खड़ी कारों में आग लग गई आपको बता दें कि जिटी रोड के नीचे पबलिक पार्किंग बनी हुई है जहां पर शहर के लोग अपने वहन पार्क करते हैं पार्किंग के सामने ही ना सिर्फ DCSB के आवास हैं बलकि लगू सचिवाले भी पार्किंग के सामने ही स्थित है बीती रात एक स्विफ्ट डिजायर और इंडिका कार पार्किंग में खड़ी थी किसी असमाचिक तत्व ने दोनों कारों को आके हवाले कर दिया स्विफ्ट डिजायर कार नंबर HR06AL6446 का मालिक तहसील कैम के रामनगर का रहने वाला है वह मंगलवार दोपहर को करीब 12 बजे वह कार को पार्क में खड़ा करके गया था और सुबह उसे मालुम चला कि उसकी कार पूरी तरह से जला दी गई है पता कर चला आपको आज बारा बजी का सब्सक्राइब कर दिल्ली जाना से मैंने तब आगे तेगा में तो रहे हैं इसा मेरा अधारगार था यहीं कार तो और सत्रा मोडल है है शिफ्ट डिजायर है लगता भी कोई स्राइब के सामने है अब इस रख्षा तो होनी जी यह बताब एस्पी का घर भी है यह सापने उदर भी तुनों तरफ है मौके पर डायल 112 पुलिस पहुची और संबंदित थाना पुलिस को मौके पर बुलाया गया है फिलहाल पुलिस मामले में तमाम पहलों पर चांच कर रही है इंफॉर्मेशन मिली थे बई कोलर ना बता था मेरी का टिमाग लगी और उसने कल शाटे बारा बजे दिन में खड़ी करी थी और अब देखी है आमने जो है मैं कंसर्ट थाना है यह साय तलबीर उसको सुचित करती है वह आने लग रहा है यह नि पता कैसे क्या लग सकती है क्या प्था चांच कर आए यह आने लग रहा है प्रवाइब गाड़ी नमबर है एचार जीरो सिक्स एले चोंस्ट चाड़ी अंदर हो डाकुमेंट्स हो रहा हूंगे डिकी में डिकी अभी खोली नहीं है डिकी में हो देखते हैं डिकी महागी अगरी अधिक यह निए हमारे गो नहीं पता इसका ठीक है सब आने लग रहा है यह आने लग रहा है आप आरवाई हो करेगा जैसे भी है तो क्या पता लग जैसरारती भी कर सकता है कि आप तक वैसे भी हो सकता है ऐसी ही तमांग खबरों के लिए आप देखते रहें अंबाला ब्रेकिंग निउस आप हमें फेस्बुक पर लाइक करें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें और अपने एंड्रोइड के प्ले स्टोर और एपल मोबाईल के एप स्टोर से हमारी एप अंबाला ब्रेकि